R9 Tv से निर्भया की मां की खास बातचीत देखिए। हमने सात साल संघर्ष किया, लेट हुआ, बहुत लेट हुआ, सात साल लग गया, हम संघर्ष कर रहे थे। 22 तारीख को फांसी हो जाएगी। संतोष इसलिए है कि फाइनली उनको फांसी मिल जाएगी, मेरी बेटी को इंसाफ मिल जाएगी। जो भी लेट हुआ है कहीं ना कहीं हमारी कानूनी व्यवस्था की वजह से हुआ है।
मेरे साथ वो माँ मौजूद है जिसने सात साल का बड़ा लंबा सफ़र तय किया है ताकि उसकी बेटी को इंसाफ मिले। मैं आज उन्हीं से जानूंगी कि इन सात सालों में उन्होंने कितनी दिक्कतों का सामना किया। इस वक्त मेरे साथ निर्भया की माँ आशा देवी जी हैं। सात साल लग गए आपको इंसाफ पाने के लिए, क्या इस फैसले से आप पूरी तरीके से संतुष्ट हैं?
देखिए, हमने सात साल संघर्ष किया और इसीलिए किया तो संतुष्ट हैं क्योंकि लेट हुआ और बहुत लेट हुआ, सात साल लग गया। लेकिन संतुष्ट इसलिए हैं कि हम इसीलिए संघर्ष कर रहे थे तो फाइनली उनका डेट डिसाइड हो गया कि 22 को फांसी होगी। संतोष है इसलिए कि अब उम्मीद है, जगी है कि नहीं अब उनको 22 तारीख को फांसी हो जाएगी और बेटी को इंसाफ मिलेगा। जो भी ये लेट हो हुआ है तो कहीं ना कहीं ये है जो हमारी जुडिशरी है या हमारी न्याय व्यवस्था है, इसके कमी से हुआ है। क्योंकि कानून तो है, कोर्ट तो है, लेकिन नियम या एक समय निर्धारित नहीं है, समय का बाउंड नहीं है कि नहीं कितने महीने में इन इनको क्यूरी करना है, कितने महीने में इनको सुप्रीम कोर्ट से निकलना है, कि माने समय बाउंड नहीं है। सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद उनके पास अनलिमिटेड टाइम है जिसका वो फ़ायदा उठा रहे हैं। आ, मैंने इस केस को कंटिन्यू लड़ा है, फिर भी सात साल लग गए। तो जो अनलिमिटेड टाइम है इनके पास, जो समय बाउंड नहीं है, उसी का ये मुजरिम फ़ायदा उठा रहे हैं, उनकी वकील फ़ायदा उठा रहे हैं। और खींचते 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 इतना लंबा खींचा कि सात साल का समय निकल गया। कल भी जो डेट फाइनल हुई है, कल भी वो यही कह के डेट को आगे बढ़ाना चाहते थे कि नहीं हमारे पास अधिकार है, लेकिन कोर्ट ने, जेल ने दो दो बार जेल ने नोटिस किया, बार बार कोर्ट ने उनको समय दिया, वार्निंग किया कि नहीं जो भी आपका अधिकार है। वीडियो दो दो बार कॉन्फ्रेंसिंग हुई, मुजरिमों से हुआ कि जो भी आपका अधिकार है उसको आप इस्तेमाल करिए, लेकिन उन लोगों ने नहीं किया, समय खींचते गए। तो कहीं ना कहीं ये हमारे जो कानून व्यवस्था है उसकी कमी है, जो लोगों को समय से इंसाफ नहीं मिलता, लोगों को इतना संघर्ष करना पड़ता है और इसका परिणाम समाज में हमारे बच्चियों को भुगतना पड़ता है।